हलो गाईज, वेलकम बैक टू यूटूब चैनल गवर्मेंट जापरपरशन गाईज जैसा कि आप सबी लोगों को पता है कि जो डेली जी के अपडेट्स है या डेली करेंट अफेर पॉइंट्स है यह हमारे आने वाले एकजाम के इस परपस से बहुत ही इंपॉर्टेंट है तो इसी परपच को ध्यान में रखते हुए हमारे चैनल पर आपको डेली जी के अपडेट्स प्रोवाइड किये जाते हैं ताकि आपको हमारे चंद से समधित जो वीडियोज हैं उनकी नोटिफिकेशन समय समय पर मिलती रहेगी तो गाइज बढ़ते हैं अपने GK सेशन की तरफ तो आज है 2 माई आज हम डिसकस करेंगी 2 माई 2018 के कुछ important GK points तो गाइज जो आज का हमारा पहला question है वो है भारत की किस खिलाडी ने हाली में Satellite Fishing Championship में रज़त पदक जीता है तो गाइज अभी जो Satellite Fishing Championship जो चल रही है जो की आइस लेंड के इरिकजेविक में चल रही है तो उसमें अभी भारत के किस खिलाडी ने रज़त पदक जीत लिया है इसमें जो है C.E. भवानी देवी ने अभी हाली में रज़त पदक जीत लिया है ठीक है तो गाई यहां पर बात की जा रही है आइसलेंड की तो थोड़ा सा आइसलेंड की बारे में जानने के अगर हम कोसिस करें तो जो आइसलेंड की राज़दानी है वो है एरिक्जेविक और जो आइसलेंड की मुद्रा है वो है क्रोना तो अभी भारत की किस खिलाड़ी ने हाली में सेटलाइट फेसिंग जेंपेंशिप में रज़त पदक जीत लिया है तो जो आज का हमारा अगला important question है वो है हां की इंडिया ने हाली में किसे पूर्सों की टीम के लिए कोच न्यूट किया है तो जो जो पूर्सों की टीम है उसके लिए अभी कोच न्यूट किया है जबकि सोजरद मारजने को महिला परच के मुखे कोच के रुपे न्यूट किया गया है तो जो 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 पूर्सों की टीम है इसकी प्रस्टभूम जो पर लिया गया है जिसका जो आश्टिला के गोल कोश्ट में अभी हाली में जैसा प्रदर्शन रहा तो उस निरासा जनक प्रदर्शन को ध्यान में रखते हुए इस नेड़े को लिया गया है और हाँ की इंडिया की जो है पूर्सों की टीम के लिए नए कोच के रूप में हरिन सिंग को न्यूक्त किया गया है ठेकी गाईस बढ़ते हैं अपने अगले क्वेशन की तरफ जो हमारा अगला इंपॉर्डेन क्वेशन है वो है अंतरास्टी श्रमिक दिवस कब बनाया जाता है तो जबन जाता है एक मえば जाता है, और जबन जाता है, तो जबन ओप्सिन मुँमर 2 हमारे यहांपर पर सही हो जाएगा तो जबन जाने के लिए यह शर्म संग्ह współको बढ़ाहवा देने और प्रोस्ताहियंट करने के लिए एक मुए को पूरी दुनिया में मना जाता है और गैस जो इस बार का इसका थीम है यानिकि इस बार का जो इसका विशे है बनाया जाने का तो वो है Uniting Workers for Social and Economic Advancement Uniting Workers for Social and Economic Advancement ठीक है गाईस जो जो 1886 में इस दिवस पर संइक तुराज अमेरिका में स्रमिक संखो ने हरताल की और मांग की कि स्रमिको को दिन में 8 घंटे से अधिक समय तक काम करने के लिए मजबूर नहीं किया जाना चाहिए ठीक है गाईस तो गाईस यह था आज का जो तीसरा important point दो पढ़ते हैं अपने अगले point के तरफ तो आज का जो अगला important point है तो वह है कौन भारती खिलाडी हाली में 10 मीटर एर पिस्टल में बिस्व नमबर एक के सूटर बन गया है ठीक है तो अभी गाईस अभी हाली में जो भारती खिलाडी है साहाजर रिजवी ये भी हाली में 10 मिट्र एयर पिस्टल में 20 No. 1 हिलाडी या 20 No. 1 शूटर बन गया है यांनि कि Option No. 1 साहाजर रिजवी हमारा सही Option हो जायगा so जाए जब जो दचचिड कोरिया में हाली में समपन हुआ था 20 शूटप में सब्पन हुए विश्योकप में रज़त प्रदक जीतनी के बाद भारती सूटर साहजर रिजवी 10 मीटर की एर पिस्टल सेडी में विश्योकी नमबर एक सूटर बन गया है ठीक है इन्होंने 1654 रेटिंग के साथ यह मुकाम हासिल किया है कितने 1654 रेटिंग के साथ यह मुकाम पर जाता है तो वह आता है जापान के तोमयू की मतसुदा का किसका तोमयू की मतसुदा का जिरोंने 803 रेटिंग प्राप्त किये हैं ठीक है तो पहले नमबर पर यह पहुंच कहीं है जो भारती सूटर है साहजर रिजवी और दूसरी नमबर पर जो है वह है रूस की जीता है अभी हाले में मनु भाकर यह चोथे अस्थान पर है जो महलाओ के 10 मिटर एर पिस्टल रखने के 6-10 में एक मात्र भारती थी ठीक है तो गईज बढ़ते हैं अपने अगले important question की तरफ तो गईज़ आज का हमारा अगला important point है तो वो है Airport Council International यानि की ACI के अनुसार कौ हवाई यात्री यातायाद के लिए तेजी से उभरने वाला दूसरा देश बन गया है तो भारत को हवाई यात्री यातायाद के लिए दुनिया का दूसर सबसे तेजी से बढ़ता हुआ देश माना गया है तो एयरपोर्ट काउंसिल इंटरनेशनल की ACI के अनुसार 2022 तक भा भरती आर्थिव्योस्थाओं में यात्री आतयात उत्पन आर्थिव्योस्थाओं को पार कर जाएगा ठीक है और इस दुनिया भर के हवाई अड्डो का जो प्रदिद्र करने वाला एक वैशिक ब्यापार निकाय है ये ACI तो इसने जो है वियत नाम को 8.5% की प्रदर के साथ चीज़स्थान पर रखा है और इसके बाद भारत को 7.5% और इसके बाद इरान को 7.3% पर रखा है ठीक है तो यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा बात करें भारत की तो भारत को किस पॉइंट पर इसमें रखा है पर भारत को इसने 7.5% रेटिंग के साथ कितना 7.5% रेटिंग के साथ नंबर दो पर रखा है और 8.5% के साथ वियत नाम को इसमें नंबर एक पर रखा गया है और 7.3% के साथ इरान को इसमें जो है यह कितने किस नंबर पर रखा गया है इरान को तीसरे नंबर पर रखा ग तो वो है World Anti-Doping Agency यानि कि वाडा World Anti-Doping Agency वाडा के अनुसार भारत को डोपिंग उलंगन सुची में कौन सा अस्थान दिया गया है जब हाली में जो World Anti-Doping Agency है तो इसके एक रिपोर्ट के अनुसार भारत को डोपिंग उलंगन सुची में छठा अस्थान दिया गया है यानि कि ऑप्सन नंबर 2 हमारा यहां पर सही हो जाएगा ठीक है गाईज सो गाईज दोजार सोला में 71 की गए नमूनों के अंतरगत World Anti-Doping Agency रिपोर्ट के अनुसार भारत को 79 मामलों के साथ डोपिंग उलंगन की सूची में सेंगतु छठा अस्थान दिया गया है ठीक है और 2013 से 2015 तक लगातार तीन वर्सों तक भारत ने संगतु तीन अस्थान होने के बाद छठे अस्थान पर अपनी इस्थिति में सुधार किया ठीक है सो गैज 2016 में इतली ने ड्रग मामलों की रंकी में सी सस्थान हासिल किया इसके बाद फ्रांस और इसके बाद सेंगतु राज अमेरिका आस्ट्रिलिया बेल्जियम रहे ठीक है अब बढ़ते हैं अपने अगले important question की तरफ आज का जो हमारा अगला important question है वो है नवी भारत जापान उर्जा वारता कहां आयोजित की गई अभी हाली में नवी भारत जापान उर्जा वारता है ये नई दिल्ली में आयोजित की गई यानि कि option no.4 यहां पर हमारा सही हो जाएगा ठीक है ये नवी भारत जापान उर्जा वारता है ये नई दिली में आयू थी उर्जा और नवीनी करण उर्जा के राज्य मंत्री स्वतंत रुभार आरके सिंग और अर्थ ब्योस्ता ब्यापार और उद्योग मंत्री हिरोशिगे सेकों ने बैठक के समापन पर सेक तो वक्तव पर हस्ताक्षर किये ठीके दोनों देश उर्ज अर्जा पर पहुँँच और जलवायु परतन के मुद्दों के लिए मिलकर काम करने पर सहमत हुए वे इलेक्टरानिक वहन चर्चा करने और अच्छी तरह से काम कर रहे है उर्जा बाजारों को बढ़हावा देनी के लिए मिलकर काम के लिए प्रतिवत हुई थीकिこ्यू यहाँ पर बात की जा रही है जपान की तो जपान की राजधानी है वो है टोक्यो जपान की जो मुद्रा है वो है येन और जपान के इसमें प्रजेंट प्रधान मंतरी है वो है सिंजो अबे ठीक है गाई तो बढ़ते हैं आपने आज के जीकी शेसल के लास्ट इंपॉर्डिन पॉइंट की तरफ तो आज का जो हमारा अंतिम इंपॉर्डिन पॉइंट है वो है सुच भारत मिशन दोरा हाले में गोबर्धन योजना का सुबारब किस राज्य में किया गया ठीक है तो जो केंद्री पेजल इंस्वास्त्यमत्री सुच्री ओमाभारती हैं ने राश्टी डेरी रिसेर्च इंस्टीटूट यानि कि NDRI डेरी रिसेर्च इंस्टीटूट NDRI ऐंडी आरई औरी आरिटोरियम करणाल हरियाडा में यानि कि यहां पर option number 2 हमारा सही हो जाएगा हर्याड़ा में और हर्याड़ा में कहां पर जो dairy research institute है ndri auditorium करनाल ठीक है तो यहां पर इन्होंने गोबर यानि कि galvanization अगर हम गोबर का full form की बात करें यानि कि galvanizing organic bio agro resource क्या है galvanizing organic bio agro resource धन योजना की सुरवात की या योजना मुख्यमत्री मनोहरलाल खटर की उपस्तिती में शुरू की गई ठीक है और इस योजना को जो उदेश है तो वो है गाउं की सफाई को साकारात्मक रूप से प्रभावित करना और मवेसी और जैविक अपसिस्ट से धन और उर्जा उत्पन करना है तो इसका जो उदेश नए ग्रामीड आजीव का क्या उसर भी पैदा करना है और किसानों और अन्य ग्रामीड लोगों के लिए आयमें ब्रद्धी भी करना है ठीक है गाइस तो एक पॉइंट और जान लेते हैं तो जो हर्जाना के मुख्यमंत् सब्सक्राइब करें ताकि आपको इसी तरह की वीडियो समय समय पर मिलते रहें इसी स्रीज के नए वीडियो के साथ तब तक लिए थैंक्स पो वाचिंग